Hi everyone, as we all know last 40 days बचे हैं आपके SSC CGL 2023 के लिए। I hope आप एक राइट डायरेक्शन में तैयारी कर रहे होंगे। जो मैक्सिमम वेटेज के चैप्टर्स थे उन्हें आपने पहले बेसिक से अच्छी तरीके से कंप्लीट किया होगा। अगर नहीं किया है तो अभी भी बहुत देर नहीं हुई है, अभी भी आप उस चीज़ को फिनिश कर सकते हो। तो पहले जिनका वेटेज मैक्सिमम है पहले उसे कंप्लीट करो। हम यहाँ पे क्या कर रहे होंगे, हम यहाँ पे डेली लाइव प्रैक्टिस सेशंस यहाँ पे कंडक्ट कराए जाएंगे। एकदम एफिशिएंट और to the point live sessions यहाँ पे रखे जाएंगे। ये जो लाइव सेशंस हैं वो आपको cgl adda247 पे एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड किए जाएंगे। ओके, तो देखते हैं हम यहाँ पे क्या-क्या करने वाले हैं। सबसे पहली चीज़ जो हम करेंगे वो होगी एग्ज़ाम लेवल मॉक टेस्ट। ठीक है, हमेशा से आपको क्या बोला है, अगर एग्ज़ाम का लेवल आपका ये है तो आपका प्रिपरेशन लेवल यहाँ तक होना चाहिए। आप इस लेवल के क्वेश्चंस करो, डायरेक्ट हाई लेवल पे मत जाओ, वरना बाद में जो इजी क्वेश्चंस होंगे वो भी करने में आपको दिक्कत होगी और आप फालतू का ही बहुत ज़्यादा पैनिक हो जाओगे। ठीक है, तो एकदम जो चीज़ हम करेंगे एग्ज़ाम लेवल मॉक टेस्ट एकदम लाइव यहाँ पे रखे जाएंगे। अब अगली चीज़ जो हम करेंगे वो होगी प्रैक्टिस वाइज जो हमारी चैप्टर वाइज जो हमारी मिक्स्ड क्वेश्चंस हैं उन्हें हम यहाँ पे प्रैक्टिस करेंगे। अब इसका रीज़न क्या है, क्या सिर्फ मॉक टेस्ट इनफ है? क्या अगर हम सिर्फ मॉक टेस्ट दें तो उतना सफिशिएंट है? नहीं। देखो, कुछ जो क्वेश्चंस हैं, कुछ जो चैप्टर्स हैं आपके, वहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा स्पीड चाहिए ही नहीं। ठीक है, कि जैसे जैसे आपका एम्बेडेड फिगर हो गया, बस आपको वो फिगर ढूंढना होता है, मिरर इमेज हो गया, डिक्शनरी हो गया, इन वाले क्वेश्चंस में आपको बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस करने की ज़रूरत नहीं है। पर कुछ जो चैप्टर्स हैं वहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस करनी है। क्यों प्रैक्टिस करनी है? एक चीज़ ये कि आपको सारे उसके पैटर्न्स पता चल पाएँ, और दूसरी बात ये कि आपको वहाँ पे एक स्पीड डेवलप करनी है जो कि आपकी प्रैक्टिस के साथ आएगी। तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे चैप्टर वाइज जो भी बेस्ट मिक्स्ड क्वेश्चंस हैं उन्हें यहाँ पे प्रैक्टिस करेंगे। ठीक है, क्वालिटी तो आपको पता ही है, हवा में उठा के कुछ भी नहीं कराया जाएगा, एकदम बेस्ट लेवल चीज़ें आपको यहाँ पे कराई जाएंगी। इसके बाद जो लास्ट चीज़ हम करेंगे वो होगी चैप्टर्स विद मैक्सिमम वेटेज। अब इसका मतलब क्या है, जितने भी चैप्टर्स हैं हमारे जिनका वेटेज बहुत ज़्यादा है, जैसे जैसे कोडिंग डिकोडिंग हो गया आपका, इसमें से आपके 10 सवाल पूछे जाते हैं, कैसे पूछे जाते हैं मैं बहुत अच्छे से आपको समझा चुकी हूँ। दूसरी चीज़ हमारी है सिलोजिज्म। सिलोजिज्म में से 2 सवाल पूछे जाते हैं, ब्लड रिलेशन के आपके 2 सवाल पूछे जाते हैं, तो 17-18 सवाल तो यहीं से हो गए। और भी कुछ चैप्टर्स हैं जिनमें एक अच्छा खासा वेटेज है आपका एग्जाम में, तो हम क्या करेंगे, उन सारे चैप्टर्स को मिक्स करके भी सवाल वहाँ पे प्रैक्टिस कर रहे होंगे। इससे क्या होगा, आपकी जितनी भी प्रैक्टिस होगी इससे ये और ज़्यादा क्या हो जाएगी, बूस्ट हो जाएगी। ठीक है, आपकी स्पीड बूस्ट होगी इस चीज़ से। तो इस ऑर्डर में हम ऑल्टरनेटिव डे हर एक अगले दिन, मतलब हमारा पैटर्न क्या होगा, पहले दिन हम क्या करेंगे, एग्ज़ाम लेवल मॉक टेस्ट।
पहले हम करेंगे। क्यों करेंगे? ताकि आपको पता हो कि आप कहाँ स्टैंड कर रहे हो, आपका वीक पॉइंट क्या है और आपको एग्ज़ाम में सवाल कैसे करने हैं। यहाँ से आप क्या सीखोगे? एग्ज़ाम अप्रोच सीखोगे। जो जो चीज़ें आपको नहीं समझ आ रही या फिर जहाँ पे आप स्लो हो वो चीज़ आपको पता चलेगी। दूसरी चीज़, चैप्टर वाइज मिक्स्ड क्वेश्चंस। एक एक चैप्टर पे हम एक अच्छी कमांड बनाएंगे। कैसे बनाएंगे? प्रैक्टिस के साथ, ठीक है। बिल्कुल भी कोई शॉर्टकट नहीं है, सिर्फ practice is the key. Practice से ही जो चीज़ें हैं वो फास्ट होने लगेंगी, आपके जो भी कंसेप्ट अटक रहे हैं वो क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। तो चैप्टर वाइज पहले हम मिक्स्ड क्वेश्चंस करेंगे और जो थर्ड डे होगा उसमें हम क्या कर रहे होंगे, जो भी ज़्यादा वेटेज वाले चैप्टर हैं उन्हें एक साथ लाके उनके मिक्स्ड क्वेश्चंस वहाँ पर डाल के हम प्रैक्टिस करेंगे। क्लियर है ये बात? इसी चीज़ को हम फॉलो करेंगे ऑल्टरनेटिव डेज में। फर्स्ट डे ये, सेकंड डे ये, थर्ड डे ये, और फिर से ये साइकिल हमारी रिपीट होगी। अगेन अगर आपके बेसिक क्लियर नहीं है तो आप बेसिक सेशंस देख लीजिए, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो चलिए फिर मिलते हैं आपसे आज रात को नौ बजे।